नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कम पानी पीना क्यों खतरनाक माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, अगर हम पानी का सेवन कम करते हैं तो इससे हमें इसका क्यों हमारे शरीर के लिए क्यों हानिकारक साबित हो सकता है, इसी के बारे में आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को ध्यान से अंत तक देखते रहें। हम इंसान हम इंसान खाने के बिना तो कुछ दिनों तक ज़िंदा रह सकते हैं, लेकिन पानी के बिना रह पाना बहुत मुश्किल है। कम पानी पीना या फिर ना के बराबर पानी पीना दोनों ही स्वस्थ स्वस्थ स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव डालते हैं। कई लोग ऐसा, ऐसे होते हैं जिन्हें ये एहसास भी नहीं होता है कि पानी पीना कितना ज़रूरी है। जब भी यूरिन और पसीना के माध्यम से हमारे शरीर का पानी बाहर निकलता है, हमें प्यास का एहसास होता है। प्यास लगे होने पर अगर हमारी आवश्यकता की पूर्ति नहीं होती है तो हमें कमजोरी का एहसास होने लगता है। पानी और ऑक्सीजन दो ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे जीवन को संभव बनाती हैं। कम पानी पीने से न केवल हमें प्यास का एहसास होता है, बल्कि शरीर पर भी कई तरह के नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं। ऐसे में यह जानना बहुत ज़रूरी है कि कम पानी पीने से हमारे शरीर पर क्या नकारात्मक प्रभाव पड़ सकते हैं। कम पानी पीने से ढलती उम्र के निशान जल्दी नज़र आने लगते हैं, झुर्रियाँ जल्दी पड़ जाती हैं, त्वचा अपनी चमक खोकर ढीली पड़ने लगती है। डिहाइड्रेशन की स्थिति में दिमाग भूख लगने वाले संकेत भेज दे, भेजने लगता है। जबकि शरीर में पानी की कमी के चलते मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया सही से नहीं हो पाती है और शरीर में फैट जमा होने लगता है। हमारी मांसपेशियों के लिए भी पानी बहुत ज़रूरी होता है। पानी में, पानी की कमी होने पर मांसपेशियाँ सिकुड़ने लग जाती हैं। ऐसे में अगर जिम में वर्कआउट करते हैं तो भी आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में पानी पीना ज़रूरी है। त्वचा में मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत होती है जो उसे पानी से मिलती है। पानी पीने से त्वचा हाइड्रेटेड बनी रहती है, जबकि कम पानी पीने से त्वचा की नमी उड़ जाती है और यह रूखी बेजान हो जाती है। अगर आपकी हड्डियों और जोड़ों में दर्द रहता है हो तो हो सकता है कि आप कम मात्रा में पानी पीते हो।
कम पानी पीने से आँखों की आँखें भी शुष्क हो जाती हैं। अगर आप चश्मे की जगह लेंस का इस्तेमाल करते हैं तो आपको, आपके लिए यह बेहद ज़रूरी है कि आप अच्छी मात्रा में पानी का सेवन करें। डिहाइड्रेशन की सबसे बड़ी निशानी यह है कि कम पानी पीने वालों का मुंह हमेशा सूखा रहता है। कम पानी पीने वाले के दांत और जीभ में, जीभ से जुड़ी कई समस्याएं होने का खतरा बना रहता है। कम पानी पीने वाले को चक्कर आने की समस्या बनी रहती है। इसके अलावा इन्हें ज़्यादातर समय कमजोरी का एहसास होता रहता है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी कम पानी पीने से होने वाले खतरनाक लक्षणों के बारे में। आशा करते हैं कि आप भी जान गए होंगे कि हमें कम पानी पीने से क्या-क्या खतरा हो सकता है और हमें पानी ज़्यादा क्यों पीना चाहिए। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप जैसी जगहों पर शेयर करें। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें। और अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो दोस्तों इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।